यार half yearly exams आ गए, बताओ अभी अभी तो क्लासेस शुरू हुई थी, अब मैं कैसे पढ़ूँ, मेरे पास इतना कम टाइम है, चार पाँच महीने तो मैंने बस सिलेबस को समझने में ही लगा दिए थे, अब कैसे कर सकती हूँ। NCERT का अगर मैं पूरा चैप्टर पढ़ूंगी तो मुझे पहले NCERT चैप्टर्स पढ़ने पड़ेंगे, फिर मुझे उनके NCERT सॉल्यूशन करने पड़ेंगे और उसके बाद मुझे उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। लेकिन ये सब कैसे करूं? अब आप बोलेंगे कि ये सब तो हमारी प्रॉब्लम है, सॉल्यूशन क्या है इसका? सॉल्यूशन जानना चाहते हो तो देखते रहो वीडियो। हेलो students, मेरा नाम है सुरभि तिवारी और मैं कौन हूँ? मैं हूँ आपकी फिजिक्स वाली टीचर। तो आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, तो जैसा आपने देख ही लिया होगा इंट्रो में कि हम देखने वाले हैं कि हाफ ईयरली एग्जाम की प्रिपरेशन कैसे करें। अब कुछ बच्चे होंगे जिन्होंने पूरा पूरे चैप्टर्स पढ़े, मतलब कि मान लीजिए कि 50% उनको आता होगा, 50% की उन्हें प्रिपरेशन करनी होगी। कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिनको पूरा आता होगा और कुछ मेरे प्यारे प्यारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा होगा। तो क्या करें, हाफ ईयरली का एग्जाम नहीं दें क्या? अरे ऐसा कौन कह रहा है, बिल्कुल दीजिए, लेकिन कैसे पढ़ें? तो इसके लिए मैं हूं ना, मैं आपके लिए लेकर के आई हूं कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स जिनको अगर आप अचीव करेंगे तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं मैम, तो चलो देखते हैं पॉइंट बाय पॉइंट। अब देखिए, कोई भी चैप्टर पढ़ना हो आपको या कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना हो तो उसमें से एक आध चैप्टर तो ऐसा होता है जो आपके बहुत फैमिलियर हो, ठीक है, या दो चैप्टर्स ऐसे होते हैं जिनमें आपको लगता है कि यार मुझे आता है, तो क्या सबसे पहले मैम मुझे वही पढ़ना है? ना ना, आपको पढ़ना है वो चैप्टर्स जो आपने बिल्कुल भी टच नहीं किए हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एक लिस्ट बना लो। कौन सी लिस्ट? फर्स्ट पॉइंट ये याद रखनी है, मेक अ लिस्ट, ठीक है। कैसी लिस्ट? हर सब्जेक्ट के लिए पढ़े हुए सब्जेक्ट, पढ़े हुए चैप्टर, सॉरी पढ़े हुए चैप्टर्स और बिल्कुल नहीं पढ़े चैप्टर्स। अब देखो, हो सकता है कि ना इसमें से किसी किसी बच्चे का एक भी चैप्टर ना आए और किसी किसी बच्चे के यहाँ पे ज़्यादा चैप्टर्स हैं और यहाँ कम है, कोई बात नहीं, सारे सभी बच्चों के लिए ये टिप्स एंड ट्रिक्स हैं। मान लीजिए कि आपको एक और दो चैप्टर आते हैं और बाकी के third, fourth, fifth, six, seventh, eight जितने भी चैप्टर्स आ रहे हैं ये आपको नहीं आते हैं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है बच्चे, जो आपने बिल्कुल नहीं पढ़े हैं वो चैप्टर्स उठाने हैं। अब ये चैप्टर मैम उठा तो लिए, अब क्या करें? तो देखो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले बिल्कुल नहीं पढ़े हुए चैप्टर्स, ठीक है, बहुत एकदम शुद्ध hindi में हम लिख रहे हैं तो आप बिल्कुल अच्छे से इसको याद रखो। अब इनको कैसे पढ़ना है, बिल्कुल नहीं शुरू किए हुए चैप्टर्स के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, वन शॉट देखो। अब आपको अलग-अलग चैनल्स पे बहुत लंबे लंबे वन शॉट मिलेंगे, लेकिन उन वन शॉट को ध्यान से देखना है। क्या बातें याद रखनी है वन शॉट देखते समय, कॉन्सेप्ट क्लियर हो। ये बात मैं क्या कह रही हूँ, ये बात इसलिए कह रही हूँ वन शॉट देखते समय कि कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, क्योंकि अभी आप जो हाफ ईयरली एग्जाम दिख रहे, दे रहे हो वो आपकी फाइनल ईयर की मार्क्स मार्कशीट नहीं होने वाली है, मतलब कि फाइनल मार्कशीट नहीं होगी वो, आपका फाइनल एग्जाम अभी भी बचा है। हाफ ईयरली वो स्टेज है जहाँ पर वो आपको एक प्रिपरेशन का टाइम देते हैं कि आप अपने इतने चैप्टर्स को रेडी कर लो और बाकी चैप्टर्स के लिए आपको थोड़ा सा और टाइम मिलेगा जो कि दिवाली और दशहरे में निकल जाना है। तो इसीलिए हाफ ईयरली ज़रूरी है पढ़ने के लिए, उन चैप्टर्स को प्रिपेयर करने के लिए जो कि आपको फाइनल ईयर में मार्क्स दे सकते हैं। तो वन शॉट देखो और कॉन्सेप्ट को क्लियर करो। उसके बाद क्या करना है बच्चों, उसके बाद NCERT सॉल्यूशन करना है। अब कैसे करना है, ऐसा नहीं कि ये जो पूरे पूरे चैप्टर्स है पहले सबके वन शॉट देखने बैठ गए और फिर उसके बाद एक एक का NCERT सॉल्यूशन अलग से देख रहे हो, नहीं। जो चैप्टर आप देख रहे हो वन शॉट का, उसके बाद तुरंत NCERT सॉल्यूशन करो। जिसमें डाउट होता है तुरंत वीडियो को खोलो, ए हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन करवाई हूँ। मान लो कि अगर आप ग्रेविटेशन उठाते हो, ग्रेविटेशन के कुछ चैप्टर्स के दो तीन न्यूमेरिकल बन गए, चौथा नहीं बन रहा, कहाँ से देखे, तो NCERT सॉल्यूशन मैंने पूरा आपको फ्री में करवाया हुआ है, उसको देखो, उसको समझो, उसको पढ़ो और प्रैक्टिस करना है बस, ठीक है। अब इसके बाद सबसे ज़रूरी पॉइंट है, इसके बाद पी वाई क्यूज़ को देखना। अब मैम ये कहाँ से लें, कहाँ जाएं, बुक क्या सारे सब्जेक्ट्स की बुक लेकर के आएँ, तो बच्चों उसके लिए आपको मेहनत करने की अभी ज़रूरत नहीं है। बुक ज़रूर होनी चाहिए आपके पास, लेकिन अगर आपके पास अभी फ़िलहाल कुछ ऑप्शन नहीं है तो अगेन मैं बता दूं कि Step Up Academy में हमने वन शॉट हो, चाहे NCERT सॉल्यूशन हो, चाहे पीवाईक्यू हो, हर एक का किया हुआ है, ठीक है। तो बच्चों इनमें से आपको चार चैप्टर्स को तो बढ़िया अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। अब ये जो बाकी के दो बचे हुए चैप्टर्स हैं इनका क्या, देखो अगर टाइम है तो पढ़ो और नहीं टाइम है तो बिल्कुल मत पढ़ो। और अगर टाइम है और कैसे पढ़ना है तो ये मैं बताती हूँ। देखो मान लीजिए कि दो दिन का गैप है, पहले दिन में आपने ये चार चैप्टर्स के वन शॉट देखे, इनके NCERT सॉल्यूशन लगा लिया और चार चैप्टर्स को प्रिपेयर कर लिया। दूसरे दिन की सुबह में तुम्हें क्या करना है कि जो तुम्हें दो चैप्टर्स ऑलरेडी आते थे उनको पढ़ना है, उनके भी वही चीज़ करना है, चाहे आप इसके लिए बात करो चाहे आप इसके लिए बात करो, दोनों के लिए सेम कंडीशन है। इसका वन शॉट देखो, NCERT सॉल्यूशन लगाओ, पीवाईक्यू देखो और ख़त्म करो। अब मान लीजिए कि बस रात का टाइम बचा है मेरे पास, रात की सात बज गए हैं, आठ बज गए हैं और मैंने अभी तक ये जो आखिरी के दो बचे हुए चैप्टर्स हैं इनको नहीं देखा, तो इनको मैं कैसे देख सकती हूँ? तो you can try super quick revision, ठीक है। सुपर क्विक जो आपका रिवीजन होता है ये आपको देखना है। ये कहाँ मिलेगा? ये भी Step Up Academy पर मिल जाएगा। और साथ ही साथ इसमें ऐसे कुछ टिप्स बता दूंगी, ऐसे कुछ ट्रिक्स बता दूंगी कि ये ये topics याद रख लो, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन क्या क्या आ सकता है वो आपको सुपर क्विक रिवीजन में ही समझ में आ जाएगा। इसके भी कुछ क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन कौन से, सिर्फ वही लगा लगा के जाना, पूरा सॉल्यूशन करने की ज़रूरत नहीं है, ताकि अगर कोई एक दो क्वेश्चन फंस जाए तो उसको आप कर लो। लेकिन बच्चों जब half yearly exam खत्म हो जाएगा, मान लीजिए चार चैप्टर्स तो आपने वन शॉट देख करके बहुत अच्छे से पढ़ लिए थे, ये दो को थोड़ा पार्शियल पार्शियल से आपने पढ़ा था, तो इसको अगेन पढ़ना है, ठीक है। ये अभी सुपर क्विक रिवीजन में क्योंकि इतना कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाता है जितना वन शॉट में या फुल चैप्टर ओवरव्यू में, फुल चैप्टर एक्सप्लेनेशन में होता है, तो इसके लिए आपको बेटा एक अलग से टाइम निकालना पड़ेगा हाफ ईयरली के बाद और इन चैप्टर्स को पढ़ लेना। क्यों पढ़ना पड़ेगा? क्योंकि भाई फाइनल एग्जाम्स में तो यही आने हैं ना, ठीक है ना। तो ये सारी प्रिपरेशन आपको इस तरह से करनी है अपनी हाफ ईयरली की। अभी भी बता दूं, फिर से बोलूंगी, हाफ ईयरली में जो चैप्टर्स आप पढ़ रहे हो उनको बहुत अच्छे से पढ़ के कॉन्सेप्ट क्लियर करके करो, उसके NCERT सॉल्यूशन, पीवाईक्यू को सॉल्व करो। केस बेस्ड क्वेश्चंस और ये सारे क्वेश्चंस थ्योरी क्वेश्चंस, अ, में आ जाएंगे। आपकी जो मैथ्स की तैयारी अगर आप करते हो तो एक्सरसाइज का जो सॉल्यूशन है वो इनफ है अभी फ़िलहाल के लिए। साइंस के लिए और एसएसटी वगैरह के लिए आप, अ, पीवाईक्यू के साथ केस बेस्ड और ये सारे क्वेश्चंस को भी एक बार देख सकते हो अगर आपके पास टाइम है तो, ठीक है। तो बच्चों इस तरह से आप अपने हाफ ईयरली की तैयारी कर सकते हो। लेकिन अगेन एंड अगेन मैं यही कहूँगी किसी भी चीज़ को रटना नहीं, क्योंकि हम तैयारी कर रहे हैं हमारे फाइनल एग्जाम की। हाफ ईयरली में स्कूल वाले teachers थोड़ा टफ पेपर बनाते हैं ताकि बच्चा अवेयर रहे टफ क्वेश्चन से भी। बोर्ड में थोड़ा इजी आएगा as compare to your half yearly, ठीक है। बट हाफ ईयरली में टफ बनाते हैं ताकि बच्चा थोड़ा सिंसियर हो जाए, अपने सब्जेक्ट को सीरियसली लेना शुरू कर दे, ठीक है। तो ये तो अगर आपका पेपर आप इतनी सारी प्रिपरेशन करते हो उसके बाद अगर आपका पेपर बहुत अच्छा नहीं जाता है तो डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो पेपर का लेवल टफ ही है, लेकिन उसका सॉल्यूशन आप करके रखिएगा एंड देन उसके बाद अपने फाइनल एग्जाम की तैयारी करिएगा, ठीक है। तो हाफ ईयरली को इस बहुत इजी ना लें, बहुत अच्छे से इंजॉय के साथ आप इसे करोगे तो आपको इजी भी लगेगा और इसमें आपको मज़ा भी आएगा सॉल्व करने में, ठीक है। और कुछ पॉइंट्स जो आपको याद रखने हैं वो ये याद रखना है बच्चों की जब भी कोई चैप्टर आप पढ़ लो और अगर आपके पास पंद्रह मिनट का टाइम है तो आखिरी में एक पॉइंट और याद रखना जो मैं यहाँ लिख सक ले, लेती हूँ, माइंड मैप, ठीक है। आप अपना एक माइंड मैप ज़रूर प्रिपेयर करो। अपना मतलब कि चैप्टर का, अपना नहीं कि मैंने ये किया वो क्या, नहीं। माइंड मैप का मतलब ये होता है कि चैप्टर को जब आप पूरा पढ़ लेते हो, पूरा सॉल्व कर लिया आपने, NCERT सॉल्यूशन वगैरह सब कुछ कर लिया, तो एक लास्ट मिनट रिवीजन होता है माइंड मैप, ठीक है। अब माइंड मैप कैसे बनते हैं, कैसे उससे हमें हेल्प मिल सकती है, इसके लिए माइंड मैप भी हमने ऑलरेडी प्रिपेयर किए हुए हैं जिनको आप देख सकते हो Step Up Academy पर ही। माइंड मैप एक्चुअल में आपका पूरा रिवीजन करवा देते हैं, साथ ही साथ अगर किसी चीज़ में फॉर्मूले हैं, इक्वेशंस हैं, तो वो याद करने का भी एक तरीका होता है, तो वो आप ज़रूर देखें। तो इस तरह से अगर आप अपनी पूरी हाफ ईयरली की प्रिपरेशन करोगे तो डेफिनेटली आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। बहुत अच्छे मार्क्स लाने के लिए तो बच्चों थोड़ा सा इस चीज़ को आपको थोड़ा पहले से फिल करना था, बट अभी भी कोई देरी नहीं हुई। अगर आप इसको सीरियसली बहुत अच्छे से अटेम्प्ट करते हो, इन टिप्स को अच्छे से मानते हो, तो आपका डेफिनेटली अच्छे मार्क्स आएंगे। और अगेन मैं एक आखिरी में एक चीज़ ज़रूर बोलना चाहती हूँ कि कोई भी स्ट्रेटेजी हो, जब तक आप उसको फॉलो नहीं करोगे, जब तक उसको करने के लिए मेहनत नहीं करोगे, तब तक कोई भी, चाहे कोई भी चैनल का कोई भी व्यक्ति आपको कोई भी स्ट्रेटेजी बता रहा हो, आप उसको नहीं कर पाओगे। इसलिए इनको पहले करोगे, मेहनत करोगे, उसके ऊपर अमल करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। तो आई होप ये बताई हुई इन्फॉर्मेशन आप सबके लिए बेनिफिशियल रहे और आप अपने हाफ ईयरली एग्जाम में अच्छा स्कोर करें और अभी भी फिर से बता दूं कि जितने भी पॉइंट्स मैंने बताए हैं, चाहे वो वन शॉट हो, चाहे पीवाईक्यू हो, चाहे माइंड मैप हो, चाहे सुपर क्विक रिवीजन हो, ये सारी चीज़ें बच्चों मैंने ऑलरेडी स्टेप अप पे कवर करवा के रखी हुई हैं। आप जाएं, किसी भी सब्जेक्ट का चैप्टर का वन शॉट देखना हो, सब कुछ आपको हमारी एकेडमी पर अवेलेबल है, वो भी फ्री में। और अगर आपको लगता है कि इससे रिलेटेड कुछ नोट्स आपको चाहिए तो मेरे वीडियो में कमेंट करके मुझे बता दो कि हमें इन पर्टिकुलर चैप्टर्स के, इन पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के पीडीएफ नोट्स चाहिए मैम, काइंडली प्रोवाइड, तो बिल्कुल आपको हम प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। और जल्दी जल्दी कर देंगे, तो बहुत टाइम वेस्ट मत करो, फटाफट से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ भी शेयर कर दो ताकि सबको हम पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड कर सकें। तो हम मिलेंगे ऐसे ही कुछ वीडियोस के साथ हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।